Hello everyone, welcome back to my channel Aditi's food and craft. आज मैं आपके लिए बहुत ही बढ़िया एक पनीर की रेसिपी लेके आई हूँ। तो आज हम बनाएंगे फ्रेंड्स हैदराबादी पनीर की सब्ज़ी, जो बाकी पनीर की सब्जियों से अलग हटके बनती है और टेस्ट भी इसका बहुत अच्छा होता है। ये देखने में जितनी रिच लगती है ना फ्रेंड्स, खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा और लाइक और शेयर तो ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए ताकि मेरी सारी वीडियोस आप तक पहुंच पाएँ। तो चलिए अब हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैंने यहाँ हाफ़ के जी पनीर लिया है, उसको मैंने मोटे और लंबे पीसेस में कट कर लिया है। फ्रेंड्स, अब हम इसको फ्राई करेंगे ऑयल में। तो मैंने यहाँ कढ़ाई में ऑयल को गर्म कर लिया है। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है तो आप फ्लेम को थोड़ा सा लो टू मीडियम कर दीजिएगा। इस तरह से हम पनीर के पीसेस इसमें डालेंगे और एक तरफ से हम इसको अच्छे से गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। बीच-बीच में इसको पलटते रहेंगे फ्रेंड्स। जब ये हमारा अच्छे से एक तरफ से गोल्डन फ्राई हो जाएगा तो हम दूसरी तरफ से भी इस तरह से हम पूरा फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, पनीर को हमने अच्छे से पलट पलट के फ्राई कर लिया है। इसमें अच्छा सा कलर आ गया है फ्रेंड्स, फ्राई हो चुका है पनीर। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे फ्रेंड्स और इसी तरह से हम जो हमारे सारे पीसेस हैं उनको हम फ्राई कर लेंगे। अब फ्रेंड्स, कढ़ाई को हम गरम कर लेंगे। इसमें जो एक्स्ट्रा ऑयल था वो मैंने निकाल दिया है और टू टेबल स्पून करीब ऑयल मैंने इसमें रहने दिया है। तो इसमें मैंने ये पत्ता गोभी बहुत फाइनली चॉप कर लिया था, वो ऐड कर दिया है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, एक्चुअली मेरे अनियन गार्लिक नहीं खाते हैं तो अनियन की जगह मैंने थोड़ा सा पत्ता गोभी डाला है, इससे थोड़ा सा फ्लेवर अच्छा आ जाता है। तो इसमें मैंने पत्ता गोभी ऐड कर दिया है फ्रेंड्स। आप भी चाहें अगर अनियन नहीं खाते हैं तो थोड़ा सा पत्ता गोभी फ्राई कर सकते हैं।
एक छोटा टुकड़ा मैंने यहाँ अदरक का रफली चॉप करके ऐड कर दिया है। तीन से चार ग्रीन चिली मैंने ऐड कर दी है फ्रेंड्स। अब हम लो फ्लेम पर इसको दो मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
मैंने यहाँ सब आइटम रफली इसलिए डाले हैं फ्रेंड्स क्योंकि मुझे अभी इसको पीसना है, एक फ़ाइन पेस्ट बनाना है। आप सोच रहे होंगे पत्ता गोभी से प्याज वाला फ्लेवर कैसे आ जाएगा फ्रेंड्स, आप ट्राई करिएगा तब मुझे बताइएगा, एक थोड़ा सा फ्लेवर आ जाता है। तो फ्रेंड्स, जब भी यूज़ करिएगा पीस के ही यूज़ करिएगा पत्ता गोभी को। तो इस तरह से हम इसको दो मिनट तक फ्राई करेंगे। उसके बाद हम इसको ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद इसको हम मिक्सी में पीस लेंगे।
तो फ्रेंड्स, मटेरियल पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। अब हम इसको मिक्सर ग्राइंड में ग्राइंड कर लेंगे। तो सबसे पहले मैंने जो मटेरियल फ्राई किया था वो डाल दिया है। इसके बाद मैंने यहाँ एक कप धनिया लिया है, इसको मैंने धो के अच्छे से रफली चॉप कर लिया है, वो ऐड कर दिया है। और एक कप हम यहाँ पुदीना ऐड करेंगे फ्रेंड्स, इसको भी मैंने अच्छे से धो के इसमें ऐड कर दिया है। तो फ्रेंड्स, यही इसकी खासियत है कि इसकी जो ग्रेवी बनती है वो धनिया और पुदीना की बनती है, इसमें टमाटर यूज़ नहीं होता है।
फ्रेंड्स, इसको मैंने मिक्सी में एक से दो बार चला लिया है। अब हम इसमें दो से तीन टेबलस्पून दही डालेंगे और फिर से इसको एक बार मिक्सी में अच्छे से चला लेंगे और फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, कितना फाइन पेस्ट तैयार हुआ है। इस तरह से आपको भी पीसना है, इतना ही फाइन, बिल्कुल भी दरदरा ना रहे। तो चलिए अब हम सब्जी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ मैंने कढ़ाई में ऑयल को गर्म कर लिया है। मैंने इसमें टू टेबल स्पून ऑयल ऐड किया है। अब फ्लेम को लो करेंगे और कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे, जैसे मैंने दो बड़ी इलायची, तीन चार लौंग, तीन चार दाने काली मिर्च के, तीन चार छोटी इलायची और एक चक्र फूल और एक छोटा सा टुकड़ा मैंने दालचीनी का इसमें ऐड कर दिया है। अब हम लो फ्लेम पे थोड़ा सा मसालों को चटकने देंगे। फ्रेंड्स, मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। अब हमने जो पेस्ट तैयार किया था वो हम इसमें ऐड कर देंगे। लो फ्लेम पर हम इसको इस तरह से एक मिनट तक चलाकर मसालों के साथ मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें कुछ पिसे मसाले ऐड करेंगे, जैसे मैंने यहाँ हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड किया है, वन टीस्पून हम इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे, बहुत थोड़ी सी काली मिर्च ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून हम यहाँ जीरा पाउडर ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून गरम मसाला ऐड करेंगे और नमक आप स्वाद अनुसार ऐड करिएगा। वैसे मैंने यहाँ हाफ टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा नमक डाला है, आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लीजिएगा। सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फ्लेम को लो कर देंगे और मिक्स करने के बाद हम इसको प्लेट से ढककर चार से पाँच मिनट तक के लिए पकाएंगे। तो फ्रेंड्स, चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम एक बार देख लेते हैं कि ग्रेवी कुक हुई कि नहीं। तो फ्रेंड्स देखिए, ऑयल छोड़ दिया है इसने, ग्रेवी कुक हो गई है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और अच्छे से मिलाकर फिर से हम इसको लो फ्लेम पर ढककर चार से पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। फ्रेंड्स, चार से पाँच मिनट हो चुके हैं सब्जी को पकते हुए। ये देखिए, ऑयल कितने अच्छे से ऊपर आ चुका है। ग्रेवी हमारी बहुत अच्छे से कुक हो चुकी है। फ्रेंड्स, मैंने आपको जैसे पहले भी बताया था, ग्रेवी वाली जितनी भी सब्जियां हैं उनको आप जितना ज़्यादा टाइम देंगे कुक होने के लिए, उतना अच्छा फ्लेवर उसमें आता है। तो फ्रेंड्स, ये हमारी ग्रेवी अच्छे से कुक हो चुकी है। इसको बहुत पतला नहीं रखा जाता है, आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग इसको पतला गाढ़ा कर लीजिएगा। इसकी कंसिस्टेंसी तो इसी तरह से होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा पतली सब्जी ये नहीं अच्छी लगती है। फ्रेंड्स, अब हम इसमें हाफ कप करीब अमूल क्रीम ऐड करेंगे। मैंने क्रीम को अच्छे से फेंट लिया था फ्रेंड्स।
इसमें वो ऐड कर देंगे। और अब जो हमने पनीर फ्राई करके रखे थे वो भी इसमें ऐड कर देंगे और सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और फिर से हम इसको लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे। फ्रेंड्स, सब्ज़ी अच्छे से पक चुकी है। एक लास्ट इंग्रेडिएंट इसका जो इसके टेस्ट को और बढ़ा देगा, मैंने यहाँ थोड़ी सी कसूरी मेथी को हाथ से क्रश करके डाल दिया है फ्रेंड्स। इसको हम बहुत हल्के हाथों से मिला लेंगे। सब्जी हमारी तैयार हो चुकी है फ्रेंड्स। अब हम इसको एक डिश में निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स, सब्जी को इस तरह से हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। बहुत हल्के हाथ से रखिएगा फ्रेंड्स, पनीर टूटने ना पाए क्योंकि लंबे पीसेस अच्छे लगते हैं। और अब हम इसमें ऊपर से थोड़ी सी क्रीम की गार्निशिंग करेंगे फ्रेंड्स। इससे सब्जी की प्रेजेंटेशन बहुत अच्छी लगती है। साथ ही मैंने यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च का एक छौंका बना के रखा है, वो हम इस तरह से इसमें थोड़ा सा डाल देंगे। इससे फ्रेंड्स इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और देखने में भी सब्जी बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि प्रेजेंटेशन मस्ट है फ्रेंड्स। प्रेजेंटेशन अच्छी होगी तो जो उनको भूख नहीं भी होगी ना फ्रेंड्स, वो ज़रूर खाने के लिए रेडी हो जाएंगे।
तो फ्रेंड्स, गर्मा गर्म सब्जी खाने के लिए एकदम रेडी है। तो चलिए आप बनाइए, टेस्ट करिए और कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि आपको कैसी लगी। मैं अपनी अच्छी अच्छी वीडियो के संग आपको मिलती रहूँगी। Good bye, take care.